जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे SHRI_IAS चैनल पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आप यूपीएससी, स्टेट पीएससी और अदर एग्जाम्स की तैयारी बहुत ही बेहतर तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको वर्तमान समय में दो तरीके के प्रोग्राम्स दिए जा रहे हैं। एक का नाम है इकोनॉमिक्स सीरीज और दूसरे का नाम है दोस्तों पीटी फैक्ट सीरीज। जल्दी ही इस पर एक इंटरनेशनल और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन नाम से भी सीरीज चालू की जाएगी एवं टेस्ट सीरीज के रूप में विभिन्न सब्जेक्ट्स के आने वाले हैं जल्दी ही। धीरे-धीरे समय लग रहा है प्रोग्राम बनने में, मुझे उम्मीद है कि जल्दी ही वो भी सब प्रोग्राम्स आपके लिए शुरू किए जाएंगे, जो बहुत ही बेहतर तरीके से डिज़ाइन किए होंगे और बहुत ही बेहतर कंटेंट के साथ आपको एक्सप्लेनेशन के साथ बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाया जाएगा। चलिए, लास्ट क्लास में हम लोगों ने इकोनॉमिक्स के आरबीआई से संबंधित टॉपिक थे 25 से 26 प्रश्नों को सॉल्व किया था, जिसमें कुछ पुराने प्रश्नों का समावेश था और कुछ नए प्रश्नों का भी समावेश किया गया था। आज हम इसी कड़ी में एक नए टॉपिक की शुरुआत करेंगे, जिसमें टॉपिक नंबर थर्ड था मुद्रा एंड बैंकिंग और फोर्थ नंबर पे वित्तीय समावेशन। लेकिन मुझे लगा कि पहले हम वित्तीय समावेशन को पढ़ लें, जो बहुत छोटा सा टॉपिक है और दो क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। और जो नए दोस्त आए हुए हैं अभी नए चैनल पर, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और पीडीएफ के लिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है, और अगर आप चाहें तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारे, वहाँ भी आपको समय समय पर सभी पीडीएफ के लिंक्स और इम्पॉर्टेंट लिंक को अवॉइड प्रोवाइड किया जाता है। चलिए अब हम आज के टॉपिक पर चलते हैं दोस्तों। हमारा आज का टॉपिक है वित्तीय समावेशन। मुख्य रूप से हम इसकी भूमिका के बारे में समझेंगे, इसके अर्थों के बारे में समझेंगे कि क्या होता है ये और भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए क्यों लाभदायक है, साथ ही साथ इसका वैश्विक स्तर से भारत के स्तर पर कैसे विकास हुआ और ये वर्तमान स्वरूप में आज कैसा है, और मुख्य रूप से इसके माध्यम से हम किसको लाभ देने का प्रयास करते हैं और कैसे अपनी भारतीय अर्थव्यवस्था में सुधार करने का प्रयास करते हैं। इन सभी बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए हम इस पर अध्ययन करेंगे। और मैं पहले ही बता दूं दोस्तों कि ये टॉपिक मुख्य रूप से मुख्य परीक्षा का होता है, मेंस की परीक्षा का होता है। इससे पीटी ओरिएंटेड क्वेश्चंस बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है कि इसमें पीटी और मेंस अर्थात प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों का बहुत ही बेहतर तरीके से समावेश किया गया है। चलिए हम शुरू करते हैं वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन।
पहले आपके सामने दो शब्द हैं जो अलग-अलग हैं। एक का नाम है वित्तीय सम और दूसरे का नाम है समावेशन। अगर मैं आपसे कहूँ कि समावेश करना है किसी चीज़ का, तो उसका सामान्य अर्थ क्या होता है? सामान्य अर्थ होता है जोड़ना या इंक्लूड करना या शामिल कर लेना। जैसे आप लोग व्हाट्सएप चलाते होंगे और बहुत सारे ग्रुप होते हैं उसमें, व्हाट्सएप ग्रुप। कभी-कभी आपने एडमिन साहब से या किसी के द्वारा मैसेज करवाया होगा कि मुझे भी इस ग्रुप में शामिल कर लिया जाए, व्हाट्सएप के इस पर्टिकुलर ग्रुप में मुझे भी शामिल कर लिया जाए। इसका मतलब कि आप उस ग्रुप में शामिल होना चाहते हो, आप उस ग्रुप में समावेशित होना चाहते हो। बस इसी तरीके से जब सरकार के द्वारा, समाज के द्वारा, सिविल सोसाइटी के द्वारा कुछ वंचित लोगों को, निम्न लोगों को वित्तीय संस्थाओं की क्रियाविधियों के माध्यम से वित्तीय क्षेत्र में जोड़ा जाता है तो हम उसे वित्तीय समावेशन कह देते हैं। यहाँ पे समावेशन एक बहुत व्यापक शब्द है। आप जिस क्षेत्र के साथ, जिस शब्द के साथ लगाएंगे उसी में समावेशित करने की प्रक्रिया से संबंधित हो जाता है। जैसे अगर मैं कहूँ शैक्षिक समावेशन, इसका मतलब जो गरीब बच्चे हैं या जो वंचित परिवार के बच्चे हैं उनको भी शिक्षा में समावेशित करने का प्रयास किया जाता है। तो हमने शैक्षिक समावेशन देखा। इसी तरीके से वित्तीय गतिविधियों में जोड़ना लोगों को, वित्तीय समावेशन हो जाएगा, आर्थिक समावेशन हो जाएगा। तो इस तरीके के, और एक सामाजिक समावेशन, आपने देखा होगा गांव में आज भी प्रथाएं चलती हैं कभी-कभी कि गांव निकाला कर दीजिए, किसी वजह से उसने कुछ ऐसे कार्य किए जिससे गांव की छवि धूमिल हो गई। इस आधार पर किसी एक व्यक्ति को या एक उसके पूरे परिवार को गांव से निकाल दिया जाता है, जिसको सामान्य शब्दों में गांव निकाला बोला जाता है। लेकिन वो चाहता है कि नहीं, मुझे इस गांव के अंदर ही रखा जाए, मैं इस गांव का ही सदस्य हूं, मैं भी इसी में समावेश होकर ही रहूंगा। तो क्या कहा जाएगा यहाँ पे कि उसका सामाजिक समावेशन किया गया है, अर्थात उसको भी समाज की मुख्य धारा के साथ, उस गांव के साथ रखने का प्रयास किया जाता है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको बता दिया कि समावेशन का मतलब होता है जोड़ना, शामिल करना। आइए हम वित्तीय समावेशन के संदर्भ में इसकी चर्चा करते हैं। देखिए, भूमिका के रूप में अगर हम देखेंगे, किसी भी देश का आर्थिक विकास उसकी बुनियादी संरचना पर निर्भर करता है। अगर बुनियादी संरचना ही कमज़ोर होगी तो उस देश के द्वारा कितना भी प्रयास किया जाए वह व्यवस्था को मजबूत नहीं बना सकता है। बहुत अच्छी एक स्टेटमेंट दिया हुआ है ये।
इसको हम समझते हैं, किसी भी देश का आर्थिक विकास उसकी बुनियादी संरचना पर निर्भर करता है। अगर बुनियादी संरचना ही कमज़ोर होगी तो उस देश के द्वारा कितना भी प्रयास किया जाए वह व्यवस्था को मजबूत नहीं बना सकता है। कहने का तात्पर्य क्या है यहाँ पर, बुनियादी संरचना का मतलब होता है कुछ आधारभूत सुविधाएं, जिसमें वित्तीय सुविधाएं होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, बिजली होती है, पानी होता है, रोड होता है, सड़क होती है, शिक्षा, चिकित्सा, ये वो सारे आधारभूत संरचनाएं हैं जो किसी देश के प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक नागरिक को उचित दरों पे और आसानी से उनको प्राप्त होनी चाहिए। अगर बुनियादी संरचना के रूप में कमज़ोर है कोई देश तो कितना भी प्रयास कर ले लेकिन उस व्यवस्था को मजबूत नहीं कर सकता है। तो पहली तो चीज़ ये हो गई। अब आप कहेंगे सर यहाँ पे वित्तीय समावेशन से कैसे लिंक होगा इसका, आइए हम आगे करते हैं इसको लिंक में। यही कारण है, यही कारण है कि नीति निर्माताओं, यही कारण है कि नीति निर्माताओं अर्थात सरकार के द्वारा आम आदमी को अर्थव्यवस्था के औपचारिक माध्यम से जोड़ने का लगातार प्रयास किया जाता है। अब यहाँ पे समझिएगा, नीति निर्माताओं का मतलब जो सरकार होती है, चाहे वो केंद्रीय सरकार हो या वो राज्य सरकार हो, उनके द्वारा जो भी नियम पॉलिसीज़ बना बनाई जाती हैं, जिसमें जो वित्तीय व्यवस्था के औपचारिक माध्यम होते हैं, कहने का मतलब यहाँ पर कि बैंकिंग गतिविधियाँ हो गई, बीमा से संबंधित योजनाएं हो गई। आप देखते होंगे हमारी सरकार बहुत सारी बीमा योजना लेके आती है, अटल बीमा योजना, जनधन खाता योजना, मुद्रा योजना, पेंशन बीमा योजना। ये क्यों लेकर आती है? इसके माध्यम से वंचित से वंचित लोगों को, गांव के सुदूर गांव में रहने वाले अंतिम व्यक्ति तक इन सब सुविधाओं का लाभ पहुंचाने के लिए सरकार लगातार प्रयास करती है। अर्थात नीति निर्माता लगातार प्रयास करते हैं कि एक आम आदमी को भी अर्थव्यवस्था के अर्थव्यवस्था के औपचारिक माध्यम से जोड़ने का लगातार प्रयास किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे, यहाँ औपचारिक माध्यम का मतलब है कि आपकी बैंकिंग गतिविधि हो गई, और बैंकिंग गतिविधि से संबंधित करने के लिए आपका अकाउंट होना चाहिए, एक पासबुक होनी चाहिए जिसके माध्यम से आप पैसा निकाल सकेंगे। आपने कोई बीमा या पेंशन योजना ली है, कोई स्कीम ली है, लेकिन उसके लिए आप पैसा तभी निकाल पाएंगे जब आप बैंकिंग सेक्टर से जुड़े होंगे। तो इसी को हम कहते हैं औपचारिक माध्यम से जोड़ने का लगातार प्रयास किया जाना। अगला देखिए, यही कारण है, यही कारण है कि वित्तीय समावेशन के तहत वंचित व्यक्तियों को प्रचलित वित्तीय व्यवस्था, प्रचलित वित्तीय व्यवस्था से जोड़ने का प्रयास किया जाता है। इसके साथ ही सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित अंतिम व्यक्ति को, ध्यान देना दोस्तों, अंतिम व्यक्ति को भी आर्थिक विकास के लाभ एवं सुधारों से जोड़ने का प्रयास किया जाता है। कहने का मतलब यहाँ पे दो शब्द ध्यान देना कि वित्तीय समावेशन के तहत वंचित व्यक्ति, अब ये एक वंचित व्यक्ति में कौन-कौन आएगा, जैसे गरीब व्यक्ति हो गए या जिनकी दैनिक आय या मासिक आय या वार्षिक आय बहुत ही कम हो, या जो रोजगार प्राप्त ना हो, जिनको बेरोजगारी में हो, इस तरीके के कई सारे वंचित लोग होते हैं सामान्यतः जिनको मूलभूत सुविधाएं ही प्राप्त ना हो, जैसे रोटी नहीं मिल पा रही है, कपड़ा नहीं मिल रहा है, मकान नहीं मिल रहा है, शिक्षा नहीं मिल पा रही है, स्वास्थ्य नहीं मिल रहा है, बिजली नहीं मिल रही है, पानी नहीं मिल रहा है, तो ऐसी सब समस्याओं से जूझने वाले सामान्यतः वर्ग को हम वंचित वर्ग कहते हैं। आपने विभिन्न किताबों में पढ़ा होगा कि वंचित वर्ग में कभी-कभी वो महिलाओं को रख देते हैं, कभी वृद्धों को रखते हैं, कभी अनुसूचित जाति और जनजाति को भी रखते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि वंचित वर्ग का मतलब वह होता है जिसके पास अपनी आवश्यकता की पूर्ति करने में असमर्थता हो, अर्थात अपनी इच्छानुसार जो आवश्यकता होती है या जो मूलभूत आवश्यकता होती है उसकी जब पूर्ति करने में कोई व्यक्ति या कोई सदस्य असमर्थ हो जाता है तो उसी को हम वंचित व्यक्ति कहते हैं। तो प्रचलित वित्तीय व्यवस्था का मतलब आपके देश में या भारत में अगर हम कहें, प्रचलित वित्तीय व्यवस्था क्या है? आप वित्तीय सेक्टर में मैंने पढ़ाया था आपको वित्तीय व्यवस्था में, जो भारतीय वित्तीय व्यवस्था इससे पहला ही टॉपिक था जिस पे हमने आरबीआई वगैरह सब कुछ पढ़ा। मतलब कि बैंकों की संस्थाएं हैं, बीमा की संस्थाएं हैं, एनबीएफसी कंपनीज हैं, इनके माध्यम से प्रत्येक नागरिक या प्रत्येक व्यक्ति अपनी बैंकिंग सुविधाओं के द्वारा आवश्यकता पड़ने पर बैंक से लोन ले सके, अपनी कुछ बचत को बैंक में जमा कर सके, जिसके माध्यम से निवेश, रोजगार, उत्पादन, इन सब में वृद्धि होगी और आर्थिक विकास भी बढ़ेगी। लेकिन कुछ व्यक्ति बचत तो करते हैं, लेकिन वो प्रचलित वित्तीय व्यवस्था से जुड़े ना होने की वजह से अपने पैसों पे कोई प्रॉफिट भी नहीं कमा पाते हैं और ना ही अपने पैसों को सेविंग कर पाते हैं बैंक में। और जब बैंकों में पैसा सेविंग नहीं कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं वो आर्थिक उत्पादन या आर्थिक विकास में अपना योगदान भी नहीं दे पाते हैं। ठीक है, तो इसी प्रचलित व्यवस्था से वंचित व्यक्तियों को जोड़ने के लिए ही जो प्रयास किया जाता है उसी को हम वित्तीय समावेशन कहते हैं। और साथ ही सुदूर ग्रामीण क्षेत्र, सुदूर ग्रामीण क्षेत्र का यहाँ पे मतलब कुछ ऐसे गांव भी होते हैं, रिमोट एरियाज़ होते हैं, जो सामान्यतः पहाड़ी क्षेत्रों में आपको देखने को मिल जाएंगे, राजस्थान में मिल जाएंगे, बालू के क्षेत्र में, एकदम रेतीले क्षेत्रों में, जहाँ पे बैंकें नहीं होती हैं। पता चलता है पचास किलोमीटर तक कोई बैंक ही नहीं है। वहाँ के लोग पैसे तो कमा रहे हैं लेकिन बैंक नहीं है जिसके माध्यम से वो अपने पैसे को सुरक्षित रख सकें। तो ये वित्तीय व्यवस्था का अभाव वहाँ पे देखा जाता है। तो ऐसी स्थिति में सरकार के द्वारा जो प्रयास किए जाते हैं, सरकार के द्वारा जो प्रॉफिट दिए जाते हैं, वो लोगों तक नहीं पहुंच पाते हैं। वर्तमान कोरोना संकट के दौरान हमारी मोदी गवर्नमेंट ने बहुत सारे राहत पैकेज दिए हैं, जिसके अंतर्गत ये भी कहा गया कि प्रत्येक जनधन खाते में पाँच सौ रुपये के हिसाब से प्रत्येक महीने किस्त आएगी और जिस लोगों के पास जनधन खाता नहीं है उनको ये सुविधा नहीं मिल पा रही है। अर्थात जो आर्थिक विकास का जो लाभ है या सुधार है उससे जोड़ने का प्रयास भी किया जाता है कि वित्तीय समावेशन अधिक से अधिक किया जाए। चलिए अब हम आगे चलते हैं इसी पर। देखिए दोस्तों, ये मेंस का टॉपिक है, इसमें फैक्ट के रूप में कुछ नहीं है ज़्यादा, लेकिन टॉपिक है इम्पॉर्टेंट और आपको समझना भी ज़रूरी है, इसीलिए इस टॉपिक को मैं आज लेकर आया हूँ और बहुत ही बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करता रहूँगा। आइए ज़रा हम बात कर लेते हैं शब्दावली के बारे में कि ये शब्दावली कब आई, कैसे आई, कहाँ से आई। देखिए, वैश्विक पटल की अगर हम बात करें, अर्थात विश्व के स्तर पर बात करें, तो वित्तीय समावेशन को महत्वपूर्ण स्थान 2003 से मिलने लगा था और जिसका प्रमुख श्रेय कोफी अन्नान को दिया जाता है। देखिए, इस तरीके के क्वेश्चन तो अब मुझे नहीं लगता कि एग्जाम्स में पूछे जाएंगे कभी भी, और ना ही पिछले आठ से दस साल के ट्रेंड में मैंने देखा कि कोई पेपर में पूछा नहीं गया। सामान्यतः बहुत छोटे मोटे वनडे कंपटीशन पूछ ले अलग बात है, लेकिन यूपीएससी, स्टेट पीएससी तरीके के एग्जाम्स में नहीं पूछा गया है कि वित्तीय समावेशन को किसने प्रचलित किया। बस इस जानकारी आप समझ लीजिए कि विश्व के स्तर पर अगर हम बात करते हैं तो कोफी अन्नान साहब को दिया जाता है प्रमुख श्रेय। वहीं अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो दो हज़ार पाँच, 2005 के समय से यह शब्दावली प्रचलित होने लगी और जिसका श्रेय हम भारत में अपने पूर्व गवर्नर, आरबीआई के पूर्व गवर्नर why we Reddy जी को देते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने why we Reddy साहब के सिग्नेचर वाले नोट को यूज भी किया होगा। हाँ, एक सिग्नेचर ऐसा रहा होगा जिसका आपने यूज नहीं किया होगा, जो व्यक्ति आज भी है, हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो मोदी गवर्नमेंट से पहले प्रधानमंत्री भी थे और प्रधानमंत्री के पद से पहले वो वित्त मंत्री भी थे और उसी समय गवर्नर के पद पर भी उन्होंने काम किया है। उनके भी नोट हैं सिग्नेचर के साथ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज वो नोट देखने को कहीं मिल पा रहे हों।
चलिए, तो आपने देखा वैश्विक पटल पर कोफी अन्नान साहब जो कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के सचिव रहे हैं, यूएनओ के महासचिव रहे हैं। हम यूएनओ पे चर्चा करेंगे जब हम अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों की एक सीरीज शुरू करेंगे उसमें। और वाई वी रेड्डी जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं, जो हमारे भारत में हैं। चलिए अब हम मुख्य रूप से देखते हैं कि इनमें सुविधाएं कैसी प्रदान की जाती हैं, आखिर वित्तीय समावेशन होता क्या है, किस प्रकार की सुविधाएं दी जाती हैं, तो हम इसमें देखते हैं। यहाँ पे एक वर्ड पे फोकस रखना, मैंने सामान्य रूप से कहा है, इसका मतलब केवल यहाँ पर जितनी सुविधाएं दिखाई जा रही हैं केवल वही नहीं, और भी सुविधाएं हो सकती हैं, लेकिन सामान्य स्तर पर इन्हीं सुविधाओं को देने का प्रयास किया जाता है। आइए हम देखते हैं एक एक करके। देखिए, पहला है बचत बैंक के लिए, बचत के लिए बैंक के खाते उपलब्ध कराना। ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को सस्ती दर पर या जीरो बैलेंस पर खाते उपलब्ध करा देना। अभी आप देखते होंगे वर्तमान में जो भी अकाउंट खुलवाएंगे आपको एक हज़ार दो हज़ार रुपये रखने पड़ते हैं मिनिमम बैलेंस के रूप में, मेंटेन करने के रूप में। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। जो ग्रामीण व्यक्ति है जो अपने महीने की कमाई में एक हज़ार दो हज़ार रुपये ही बचा सकता है, उसके लिए ये बड़ा मुश्किल हो जाता है वित्तीय संस्था से जुड़ने के लिए। तो बैंक खाते उपलब्ध कराना जीरो बैलेंस पर, जिसका सीधा प्रमाण है 35 करोड़ जनसंख्या ने लगभग जनधन खाता जीरो बैलेंस पर खोला। 2014 से शुरुआत की गई इस योजना में आज 2020 तक लगभग 35 करोड़ लोगों का खाता खोला जा चुका है जनधन खाते के तहत और जीरो बैलेंस पर खोला गया है, जिसमें ग्रामीण, वंचित और साथ ही साथ सुदूर क्षेत्र के जो अंतिम व्यक्ति तक के लोगों तक ये पहुंच पहुंचाने का प्रयास लगातार चल रहा है। तो एक आपने देखा बैंक खाते उपलब्ध होंगे, और जब बैंक खाते रहेंगे तो उसमें लोग अपने पैसे भी जमा करेंगे, और जब पैसे अगर जमा करेंगे तो ज़रूरत पड़ने पर उनको ऋण भी तो उपलब्ध कराया जा सकता है, और वो भी सस्ती दर पर। ऐसा नहीं है कि आप इंडस्ट्री को 10% पे देते हैं उद्योगों को, तो आप ग्रामीण क्षेत्रों को या वंचित व्यक्तियों को भी 10% दें, नहीं, उनको हो सकता है 3% पे दे दीजिए या 2% पे या 4% पर दीजिए, ताकि वो अफोर्ड कर सकें, वो आपका पैसा वापस भी कर सकें इतने पर। उसके साथ ही मूलभूत वित्तीय सुविधाएं जैसे बीमा आदि उपलब्ध कराना। वर्तमान सरकार के द्वारा बीमा के क्षेत्र में बहुत सारी योजनाएं शुरू की गई हैं। कोई असंगठित क्षेत्र के लिए है तो कोई संगठित क्षेत्र के लिए बीमा है, कहीं अटल पेंशन बीमा स्कीम है, तो बहुत सारी पेंशन स्कीम्स हैं बीमा की, जिसके लिए बैंक में आपको कुछ पर्टिकुलर एक अमाउंट बारह रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये प्रत्येक महीने जमा करते रहना होगा, और साठ साल के पश्चात आपको पेंशन के रूप में वो मिलते रहेंगे। प्रत्येक महीने तीन हज़ार रुपये के हिसाब से, मिनिमम से मिनिमम तीन हज़ार रुपये के हिसाब से मिलना शुरू हो जाएगा। इसके लिए आपको बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है। तो आप समझ रहे होंगे कि वित्तीय सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए भी बैंक का अकाउंट होना ज़रूरी है, जो सरकार इस दिशा में लगातार प्रयास कर रही है। मैं आगे नीचे बताऊंगा कि इसका फ़ायदा क्या होगा, क्यों हम लगातार जो है कि अकाउंट ओपन करने पर फोकस कर रहे हैं, वित्तीय समावेशन करने पर बल दे रहे हैं। अगले पॉइंट पे हम आते हैं। इसके अंतर्गत जरा हम देख लेते हैं किसको प्रॉफिट होगा। आप अगर देख सकते हैं, इसके अंतर्गत मुख्य रूप से सीमांत एवं भूमिहीन किसान, समाज का कमजोर वर्ग, प्रवासी मजदूर श्रमिक, निम्न आय वाले व्यक्ति, असंगठित क्षेत्र में कार्यरत व्यक्ति, दिव्यांग, वरिष्ठ नागरिक इत्यादि को लक्षित किया जाता है। यहाँ पर भूमिहीन का मतलब होता है जिसके पास भूमि नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो किसानों का काम करता है, अर्थात वो दूसरे बड़े-बड़े जमींदारों के यहाँ काम करता है, खेती करता है। तो किसान तो है पेशे से, कार्य उसका किसानों का है, लेकिन खुद की ज़मीन पर नहीं करता है क्योंकि वो भूमिहीन है। वहीं कुछ किसान ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत ही कम मात्रा में या बहुत कम सीमा तक क्या होती है, ज़मीनें होती हैं, जिसमें केवल अपने जीवन यापन के लिए कुछ फसलों को उपला-, उपजा लेते हैं और बस अपना जीवन यापन उससे चलाते हैं, लेकिन वो अधिशेष के रूप में या सरप्लस के रूप में नहीं पैदावार कर सकते जिसके माध्यम से वो बेच सकें, तो ऐसी कोई पैदावार नहीं कर पाते हैं वो। वही समाज का कमज़ोर वर्ग है प्रवासी मजदूर श्रमिक। आप प्रवासी मजदूर को मानिए कि एक राज्य से दूसरे राज्य जाने वाले, कोरोना के संकट के दौरान बहुत सारे मजदूर जो यूपी और बिहार के थे, दिल्ली, गुजरात, महाराष्ट्र और केरल, कर्नाटक से वापस आए हैं। तो ये वो मजदूर हैं जिनको हम प्रवासी श्रमिक मजदूर कहेंगे या प्रवासी मजदूर श्रमिक कहेंगे। उसी तरीके से निम्न आय वाले व्यक्ति जिनके पास पैसे बहुत कम होते हैं मंथली, असंगठित क्षेत्र में कार्यरत व्यक्ति। असंगठित क्षेत्र का मतलब सामान्य अर्थों में होता है जिसमें भविष्य सुरक्षा सुनिश्चित न हो। संगठित क्षेत्र का मतलब जो गवर्नमेंट सेक्टर में नौकरी कर रहा हो, साठ साल तक उसकी जॉब फिक्स है। लेकिन असंगठित का मतलब जहाँ पे नौकरी प्रतिदिन के आधार पर हो, आज काम मिला है, हो सकता है कल ना मिले, आज पचास रुपये का काम मिला है, हो सकता है कल दस रुपये का ही काम मिले, जिसमें एक निश्चितता नहीं होती है, उसको हम असंगठित क्षेत्र का कार्य कहते हैं। अब आप लोग समझ गए होंगे, जो हमारे घरों पर आते हैं मजदूर लोग, जो काम करने आते हैं, हमारे घर बनाते हैं, वो लोग भी असंगठित क्षेत्र में होते हैं। लगातार उनको दस बारह दिन काम मिल जाता है, लेकिन फिर होता है कि वो दो चार दिन खाली बैठ जाते हैं। तो ये असंगठित क्षेत्र के लोग हैं। दिव्यांग लोग, जो हमारे मोदी सरकार के द्वारा ये बहुत अच्छा शब्द दिया गया है कि जिसको हम पहले डिसेबल्ड कहते थे, अर्थात शारीरिक रूप से अक्षम कहते थे या विकलांग कहते थे, उनकी जगह बहुत अच्छा शब्द दिया है दिव्यांग, अर्थात दिव्य अंग।
एक साधना, एक पूजा पाठ, भक्ति पे आधारित एक शब्द है दिव्य अंग, तो हम इनको दिव्यांग कहते हैं। और वरिष्ठ नागरिक जो कि 60 साल उम्र क्रॉस कर चुके होते हैं उनको हम सामान्यतः वरिष्ठ नागरिक कहते हैं। जैसे हमारे माता पिता, बूढ़े दादा दादी, इन सबको इसमें शामिल कहता है। तो मुख्य रूप से इन सभी लोगों को लाभ पहुंचाने का प्रयास किया जाता है। और आप समझ गए होंगे इन लोगों के पास ऋण की आवश्यकता तो लगातार होती है, लेकिन बैंकिंग खाता न होने की वजह से और भी तमाम सुविधाओं का लाभ लेने से लोग वंचित हो जाते हैं और ऋण भी नहीं मिल पाता है। चलिए अब हम अगले टॉपिक पे आते हैं। आइए अब हम एक एक करके इसके लाभ को देखें कि हम वित्तीय समावेशन पे जो इतना चर्चा कर रहे हैं इसका क्या प्रॉफिट होगा। हम एक एक वर्ग के हिसाब से देखेंगे ताकि आपको बहुत आसानी से क्लियर हो जाए कि हम एक एक पर्टिकुलर वर्ग को देखते हैं कि किसको क्या क्या फ़ायदा होता है, क्योंकि हम वित्तीय समावेशन कर रहे हैं और आपको पता है वित्तीय अर्थव्यवस्था या वित्तीय समावेशन या वित्तीय व्यवहार, इसमें तीन चार प्रमुख संस्थाएं होती हैं। जैसे एक हो गया बैंकिंग संस्था, दूसरा कंपनी हो गई, तीसरा गवर्नमेंट हो गया, चौथा उपभोक्ता हो गया जिसको हम परिवार या हाउस होल्ड कहते हैं। आपको मैंने मूलभूत अवधारणा का जब चैप्टर पहले या दूसरे lecture में बता रहा था तो आय के चक्रीय प्रवाह में इन तीनों चारों का मैंने जिक्र किया था। तो हम देखते हैं मुख्य रूप से इन सभी को क्या-क्या फ़ायदा होता है। आइए हम एक एक वर्ग की बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे vanchit varg की कि उसको मुख्यतः क्या लाभ होंगे। पहला तो उसकी बचत की प्रवृत्ति में वृद्धि हो जाएगी। अगर उसे दोस्तों यह पता चल जाए कि मैं जो पैसा बैंक में जमा कर रहा हूँ उस पर मुझे कुछ ब्याज भी मिलता है और उस तो बचत की प्रवृत्ति में वृद्धि होगी, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट अगर आप देखेंगे कि ब्याज के माध्यम से आय में वृद्धि होगी। अगर उसे यह पता चल जाए कि मैंने जो पैसे बैंक में रखे हैं, मान लीजिए सौ रुपये रखे हैं और उस पर तीन परसेंट का अगर मुझे बैंक ब्याज देती है सालाना, तो उसके एक सौ तीन रुपये हो जाएंगे, हो जाएंगे ना। तो आय में वृद्धि हुई कि नहीं हुई उसके। और अगर उसको यह पता चल जाए कि मुझे प्रॉफिट हो रहा है पैसा रखने पे, तो वो अधिक से अधिक बचत करेगा और अधिक से अधिक पैसों को बैंक में रखने का प्रयास करेगा। तो उसकी प्रवृत्ति जो थी खर्च करने की, अब वो बचत के रूप में बदल गई, क्योंकि उसको प्रॉफिट हो रहा है बिना कुछ किए। खाली पैसा रखना है बैंक में और अपना एक निश्चित समय के बाद अपना जब धीरे धीरे यूज करे तो उस पर उसको ब्याज मिलती रहेगी और प्रॉफिट होता रहेगा। और जब वो बैंकिंग गतिविधियों से जुड़ गया है, खाते हो गए उसके पास, तो वो कहीं ना कहीं जमा एवं ऋण संबंधी वित्तीय सुविधाएं भी प्राप्त कर सकेगा, कुछ पैसों को जमा भी कर सकेगा और आवश्यकता पड़ने पर ऋण भी ले सकेगा।
और इसी के साथ जमा और ऋण संबंधी सुविधाएं जब उसको मिलने लगेंगी और इसी के साथ बीमा जैसी भविष्य सामाजिक सुरक्षा भी प्राप्त होने लगेगी। जब वो सरकार की विभिन्न प्रकार की बीमा योजनाओं से जुड़ेगा तो उसके लिए उसके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और जब बैंक अकाउंट होगा तो ये लगभग लगभग इन तीनों व्यवस्थाओं का भी लाभ उठा सकेगा। तो हमने देखा vanchit varg को कितना अच्छा प्रॉफिट हुआ। अगला हम देखते हैं, और साथ ही उसके जीवन स्तर में भी सुधार होगा। जब उसके पास पैसे अधिक बचेंगे तो अपनी आवश्यकता से निकलकर अपनी कुछ ऐसो आराम की वस्तुओं को भी खरीद सकेगा और अपने जीवन स्तर में भी सुधार कर सकेगा। हम देखते हैं वित्तीय संस्थाओं को क्या फ़ायदा होगा। अब मैं बता चुका हूं कि वित्तीय संस्थाएं हम किनको कहते हैं, ठीक है। अब हम वित्तीय संस्थाओं की बात करें तो ग्राहकों की संख्या में वृद्धि होगी कि नहीं। जहां आपके खाते संख्या मतलब बैंक में केवल दस हज़ार कस्टमर थे, अब वो वृद्धि होकर पंद्रह हज़ार हो गए। तो ये जो पाँच हज़ार बढ़े हैं वो कुछ ना कुछ पैसा भी तो जमा करेंगे। तो इस तरीके से बैंकों के पास अधिक मात्रा में पैसा भी जमा होगा और जब बैंकों के पास पैसा अधिक जमा होगा तो आपको पता है एसएलआर और सीआरआर के माध्यम से बैंकों के ऊपर नियंत्रण रखा जाता है, जिससे उनके पास पैसे कम होते हैं और कम पैसों पे फिर उनको कम प्रॉफिट मिलता है लोन के माध्यम से। लेकिन जब यहाँ पे पाँच हज़ार कस्टमर अधिक हो गए हैं तो इसके माध्यम से उस बैंक में कुछ पैसा भी अधिक आएगा, जिसकी वजह से वो साख सृजन में भी वृद्धि करेंगे और लाभ में भी वृद्धि करेंगे। और साख सृजन मैंने बता दिया पिछली क्लासों में दोस्तों। आइए अब हम बात करते हैं अगला कि अर्थव्यवस्था को क्या लाभ होगा। जरा हम इसको भी तो देख लें, क्योंकि हमारे देश की अर्थव्यवस्था में क्या फ़ायदा होगा। तो आप देखेंगे संसाधनों की गतिशीलता में सुधार होगा। और संसाधन कौन से होते हैं? भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यमशीलता। इनकी गतिशीलता में सुधार होगा। लोग मनी को फ्लो करने लगेंगे, मनी को बैंक में जमा करेंगे, आवश्यकता पड़ने पर ऋण के रूप में निवेश होगा और निवेश से रोजगार, रोजगार से उत्पादन अधिक, उत्पादन होने के बाद अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा, वहीं आय बढ़ेगी लोगों की और गतिशील हो जाएगा कहीं ना कहीं। इंडस्ट्री गतिशील हो गई, पूंजी गतिशील हो गई, श्रमिक गतिशील हो गया, तो सभी संसाधनों में गतिशीलता आ जाती है। और इसी के साथ लोगों में बचत की प्रवृत्ति बढ़ती है और उस बचत को वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से निवेश में परिवर्तित कर दिया जाता है। अधिक से अधिक निवेश होने लगता है कंपनियों में और जब निवेश होगा तो उत्पादन में वृद्धि होगी और अधिक उत्पादन करने के लिए हमें अधिक लोगों की आवश्यकता होगी और अधिक लोगों को हम रोजगार दे सकेंगे और उनके पास अधिक से अधिक आय सृजित होगी। और आय जब सृजित होगी तो वो कुछ वस्तुओं को खरीदेंगे भी, और जिससे क्या होगा दोस्तों, सरकार का राजस्व बढ़ेगा, क्योंकि जब वो किसी वस्तु को खरीदेंगे तो जीएसटी भी तो उस पर पे करेंगे, इनकम भी तो बढ़ेगी तो इनकम टैक्स भी देंगे, तो सरकार कोई वृद्धि होगी। और अगर हम समग्र रूप से देखें तो हमारे देश की जीडीपी में भी वृद्धि होगी।
चलिए अब हम सरकार को देख लेते हैं कि सरकार को क्या प्रॉफिट होगा। तो आप देखिएगा कि जो सरकार कल्याणकारी योजनाएं ला रही है उसका लाभ वो वास्तविक लाभार्थियों तक पहुंचाने में सक्षम हो सकेगी। अर्थात आप देख रहे होंगे जनधन खाते में पाँच सौ रुपये जो भेजे जा रहे हैं, अगर लोगों के पास वो अकाउंट नहीं होता तो सरकार फिर इन कल्याणकारी योजनाओं को वास्तविक लाभार्थी अर्थात जिनको आवश्यकता वास्तविक रूप से है उनके पास तक ये सुविधा नहीं पहुंचा पाती। तो ये बहुत बढ़िया प्रॉफिट है। दूसरा, अनावश्यक व्यय में कमी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एक योजना को सफल बनाने के लिए बहुत सारे मीडिएटर्स बीच में आ जाते हैं, बिचौलिए आ जाते हैं जो अपना भी कमीशन खाते हैं, तो सरकार का अनावश्यक व्यय बढ़ जाता था, जिसकी वजह से राजकोषीय घाटा बढ़ जाता था। लेकिन हमने देखा कि बिचौलियों का समापन हो जाएगा तो अनावश्यक व्यय बचेगा और घाटे पर भी नियंत्रण हो सकेगा, तो ये सरकार को प्रॉफिट हो गया। अब हम देख लेते हैं वित्तीय व्यवस्था को क्या प्रॉफिट होगा समग्र रूप से। असंगठित वित्तीय व्यवस्था का संगठित वित्तीय व्यवस्था में परिवर्तन होना। आपको मैंने बताया है पिछली क्लास में कि असंगठित वित्तीय व्यवस्था क्या होती है और संगठित वित्तीय व्यवस्था क्या होती है, अर्थात असंगठित मुद्रा बाजार और संगठित मुद्रा बाजार, जहां पर हमने शार्क मनी या देसी बैंकर जैसे शब्दों का भी प्रयोग किया था। असंगठित में लोन मिलता भी नहीं है और अगर मिलता है तो बहुत ही महंगी दर पर मिलता है। यदि वही व्यक्ति vanchit varg के व्यक्ति जिनको लोन की आवश्यकता हमेशा बनी रहती है, अगर वो वित्तीय संस्थाओं से जुड़ जाते हैं, बैंकिंग संस्थाओं से जुड़ जाते हैं, तो उनको सामान्यतः निम्न दर पे, कम दर पे उनको आसानी से लोन प्राप्त हो जाता है। तो व्यवस्था का भी परिवर्तन। और जो असंगठित वित्तीय बाजार से जो उत्पन्न समस्याएं होती थी उनमें भी कमी आएगी, जो विवाद होते थे उनमें भी कमी आ जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, आज की क्लास हम यहीं पर रोकेंगे और कल हम इसके चुनौतियों के बारे में पढ़ेंगे कि सर वित्तीय समावेशन को पूरा अभी तक क्यों नहीं किया जा सका है, क्यों गांव-गांव तक हर व्यक्ति का अकाउंट नहीं खोला गया, कौन सी चुनौतियां हैं बनी हुई जिनको समाप्त करने की ओर प्रयास किया जा रहा है, और सरकार के द्वारा कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं जो वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देगी। तो ठीक है दोस्तों, इसका अध्ययन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे और नेक्स्ट क्लास में ही हम वित्तीय समावेशन को कंप्लीट कर देंगे। मुझे आशा है दोस्तों कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आ रही होगी। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एक, क्योंकि आप जब लाइक करते हैं तो हमें इनकरेज मिलता है कि हम और बेहतर प्रोग्राम आपके लिए लाएं। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और पाँच से छः घंटे बाद आपको पीटी फैक्ट का भी एक वीडियो ज़रूर मिल जाएगा, आप उसको भी देखिएगा और अपनी तैयारी को और बेहतर करिए। जय हिंद, जय भारत।